भारत देश में ऐसी कितनी ही शांदार कहानिया हैं, वो अपने आप अपने विकास के लिए एक दूसरे के गाइड बन देए, क्योंकि वो बस द्वार थे, तब आप देखते हैं, आपका भाग या खुद को उस दिशा में विवस्थित करना शुरू कर देता है। भारत में ऐसी कितनी ही शांदार कहानिया हैं, कि इस तरियां कैसे दिव्विदर्शी बन गई, बस यूँ ही अपने पतियों के प्रती समर्पित होकर, क्योंकि उन्होंने उसे एक आदनी की तरह नहीं देखा। भारत में ये एक प्रता रही है, आप ये बेशक जा चुकी है, पहले वो पती को स्वामी कहती थी, और वो भी इस पर ख़रा उतरता था, इसके लिए आपसी सहयोग चाहिए। तो जब चीजें ऐसी होती थी, तो शुरुवात में हॉर्मोन्स होते हैं, वो हरकत में आते हैं, अपना काम करते हैं, भावनाएं होती हैं, वो भी सक्री होकर अपना काम करती हैं, उसके बाद आप अपने पती को पार जाने के एक द्वार की तरह देखती हैं। और क्योंकि हर किसी को किसी ना किसी तरह की आध्यात्मिक ट्रेनिंग मिला करती थी, यह वो समय था, तो वो अपने विकास के लिए एक दूसरे के गाईड बन जाते थे, और जादातर, अधिकतर ऐसी विवस्था से, हजारों महिलाएं दिविदर्शी बन गई, पुरुष नह नहीं पहुचता, द्वार वहीं रह जाता है, लोग आते हैं, जाते हैं, है की नहीं? भारत में ऐसे कितने ही शांदार एक्जाम्पल हैं कि इस तरियां कैसे दिविदर्शी बन गई, बस इसलिए क्योंकि उनकी भावना एक ही दिशा में थी, बस एक ही दिशा में, ये पल क भी, बदली नहीं, देखे, जैसी शिक्षा आपको दी गई है, उसका स्वभाव ही ऐसा है, आप मानते हैं कि आप अपना मन किसी चीज़ पर फोकस्ट रख सकते हैं, पर आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, है की नहीं? हलो? क्या आप अपने मन को मुझ पर, या अपने पती पर, या अपनी पत्नी या बच्चों पर, या अपने भगवान या चाहे जो हो उस पर फोकस्ट रख सकते हैं? या आप अपने बिजनेस या पैसे को ही ले लीजिए, क्या आप 2400 गुटे अपने मन को पूरी तरह फोकस ड्रख सकते हैं? अलो? नौ? नहीं, तो ये तो है अभी आपकी बुद्धी का स्वभाव, तो अगर आप अपनी बुद्धी को ट्रेनिंग देना चाहें, कि ये ऐसे रह पाए, कि ये लंबे समय तक एक ही चीज़ पर टिकी रह सके, तो ये बहुत बढ़िया होगा, पर इसमें बहुत महनत लगेगी, लेक बस वो ही वो है ना, ऐसा हुआ है या नहीं हुआ है, तो बुद्धी की तुलना में आपकी भावनाएं जादा सक्षम हैं, मैं बस ये आपको आहिस्ता से कहने की कोशिश कर रहा हूँ, Hello, is it okay? ओके है ना, औरते कहेंगी ओके, उनके लिए आसान है, पुरुष कश्म कश्म हैं, क्या? चाहे आप आदमी हो या औरत, या आपके लिए सच है, इस पर गौर करके देखेगा, हो सकता है आपका प्रेम फोकस्ट ना हो, पर आपका घुस्सा फोकस्ट होता है, वो भी एक भावनाएं हैं, अगर आप तापमान पर या तीव्रता पर ध्यान दें, आपने जीवन के कितने पलों में आपको ऐसे विचाराएं हैं, जो कि गर्मा गर्म तीव्रता के साथ जल रहे थे, पर आपने ऐसी भावनाएं मैसूस की हैं, हैंना? अपनी बुद्धी की तीव्रता को जटका देकर चड़ाने की तुलना में, अपनी भावना की तीव्रता को जटका देकर चड़ाना ज़ादा आसान है, क्योंकि पहले वाले में बड़ी मेनत लगती है, बुद्धी की तीव्रता को बनाए रखने के लिए बहुत सारा काम कर पर देखते हैं, आपका भाग ये खुद को उस दिशा में विवस्थित करना शुरू कर देता हैं, फिर आप ऐसे हो जाते हैं, कभी आप वैसे हो जाते हैं, तब भाग ये अविवस्थित होने लग जाता हैं. आप मेंसे हर किसी ने जिसने Inner Engineering प्रोग्राम किया है, कभी न कभी ये अनुभव किया होगा, कि जब आप कारिक्रम में आये, अचानक ऐसा लगा, कि आपको अपनी जीवन का रास्ता मिल गया है, बूम, पर फिर आप में धीरे धीरे खुद का ध्यान भटका लिया, और ये बि वैसे भी हम सब इधर ही जा रहे हैं, हलो, नहीं, सब सोचते हैं कि वो ऐसे जा रहे हैं, उसका कोई सबूत नहीं है, नीचे जाने का सबूत है, हाँ या न, आपके पास कोई सबूत है कि आप उपर जा रहे हैं, नहीं, पर इसका सबूत है कि आप नीचे जरूर जाएंगे हाँ अगर आप उनमें से हो जो मंगल पर दफन होने का खर्चा उठा सकते हैं नई नई धर्ती को आपकी जरूरत है भले ही जन्दा रहते हुए आप काम के नहों पर मरने के बाद धर्ती को आप अच्छे लगते हैं धर्ती माता आपको वापस पाना चाहती हैं प्लीज इसके लिए उन्हां मना मत कीजेगा जब हमने कहा कि भक्ती ही वो रास्ता है तो लोग सोचते हैं कि भक्ती आनी मंदिर जाना चर्च या मस्ज़द जाना लोग सोचते हैं कि भक्ती आनी धर्म भक्ति यानि आप अपनी भावनाओं को ऐसे विवस्थित कर रहे हैं कि ये पूरी तरह से आपके लिए काम करें क्योंकि सिर्फ और सिर्फ भावना में रहते हुए सिर्फ भावना के पलों में ही आपने अपनी सबसे भीतरी मिठास को चखा है जिसे आप मैं कहते हैं, ऐसा है कि नहीं है, कि आपने बुद्धी की मदद से इसको कभी छुआ है? दुनिया में ऐसे बहुत ही कम लोग हैं, एकीन मानिये दुनिया में बहुत ही कम लोग बुद्धी से उस मिठास को छूपाते हैं आप में से अधिकतर लोगों ने सिर्फ भावना में रहकर अपने जीवन के उस मिठास को जाना है, है ना? आपकी जिन्दिगी के सबसे खुबसुरुत पल भावना के पल हैं, है ना? वो शायद टिक ना पाएं हूँ, वो एक अलग प्रॉब्लम है, शायद उन्हें मैनेज करने में कमी रह गई हो आप स्थिती को अपने हिसाब से मैनेज न कर पाएं हूँ, क्योंकि आपकी भावनाएं, आपका भीतरी माहौल बाहरी दुनिया का घुलाम है और मैं चाहता हूँ कि आप ये समझें, कि दुनिया में कोई भी पूरी तरह से बाहरी माहौल को मैनेज नहीं कर पाता है हम इसे कुछ हद तक मैनेज कर सकते हैं कभी ये हमारे हिसाब से चलता है, तो कभी ये हमारे हिसाब से नहीं चलता है की नहीं, हलो कभी-कभी ये हमारे हिसाब से चलता है, हम चाहते हैं कि ये हमारे हिसाब से चले, पर ये हमेशा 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 नहीं चलता कभी आपको इग्नोर कर देंगे ऐसा होता है ना चाहे आपका बहुत बड़ा लव अफैर ही क्यों न चल रहा हो भले ही आपका बहुत बड़ा लव अफैर ही क्यों न चल रहा हो कभी वो आपके साथ बड़े अच्छे रहते हैं कभी वो आपको इग्नोर करते हैं और कभी वो आपको बड़ा परिशान कर देते हैं यह सर नो हाँ यह नहीं तो भक्ती का मतलब है अपने भीतरी महाल को ऐसे विवस्थित करना कि आपका भावनात्म कायाम हमेशा आपका साथ दे आपके खिलाफ नहों और इसके लिए आपको इसे वहां बांध कर छोड़ देना होगा भाग यह फिक्स हो जाएगा मने आपको एक कहानी जरूर सुनाई होगी एक बुढ़े योगी थे जो वेलंगिरी की पहाडियों तक पहुँचे यह वेलंगिरी पहाणिया इशायोग सेंटर इन ही वेलंगिरी पहाडियों की तलहटी में है यह मुश्किल चड़ाई है करीब 5,800 फीट उपर खड़ी चड़ाई है वो 80 साल से जादा के थे वो धीरे धीरे चड़ते वो उपर पहाडी पर जाना चाते थे क्योंकि वहाँ उपर एक पवित्र स्थान है जो दुकानदार वहाँ वहाँ बैठा करते हैं यह बेवकूफ कभी उपर पहाड पर नहीं चड़े वो वहीं तलहटी में बैठ कर बिजनस करते हैं तो चोटी मोटी चीज़ें बैचते हैं कुछ खाने की चीज़ें, कुछ बीडी और तंबाखो और यह सब चीज़ें वहाँ बैठे बैठे बीडी पीते पीते वो इस योगी को देखकर बोले ओए बुले आदमी तुम्हें पता हैं यह पहाड़ी कितनी उची है हम भी वहाँ उपर नहीं गए हैं तुम्हें लगता है तुम्हारे जैसा बूला यह पहाड़ चड़ पाएगा योगी ने उनकी तरफ देखा और कहा मुस्कुराते हुए कहा देखे, मैंने पहले ही अपना दिल वहाँ उपर रख दिया है बाकी शरीर अपने आप पीछे पीछे चला जाएगा आप मेरी जिंदा मत कीजे मेरा दिल पहले से ही वही है मैं भी पहुँची जाओंगा जहां आपका दिल है आप वहाँ कैसे भी पहुँची जाएंगे है ना? हा? तो यह होता है अपनी भावनाओं के इस्तिमाल से अपने भीतरी माहौल को संभालना यानि आप अपना दिल वहाँ फिक्स कर दीजे और उसमें कोई बदलाव मत कीजे वो पहले से ही वहाँ है अब आप चाहें यहाँ देखें वहाँ देखें चाहें जो भी करें आपका दिल आपको उसी तरफ खींचता रहेगा